Hey guys, welcome back to Learn With Rajani. Friends, आपकी वोकेबुलरी का जो खजाना है उसमें आज 50 वर्ड्स और ऐड कर रहे हैं। One word substitution आज मैं लेकर आई हूँ। 51 वर्ड सब्स्टिट्यूशन आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे और आपकी वोकेब का जो खजाना है उनमें 50 और वर्ड्स ऐड करेंगे। इस तरह से 50-50 वर्ड्स करके आपको अपनी वोकेबुलरी को, जो कभी वीक पॉइंट हुआ करती थी, उसको एकदम स्ट्रॉन्ग बना लेना है और एग्जाम में वोकेब का, इंग्लिश वोकेब का एक भी क्वेश्चन गलत नहीं करना है। तो आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं 50 most repeated one word substitutions. One word substitution मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ, 50-50 करके मैंने दो बार आपको One word substitution करा दिए हैं। आज 50 और करेंगे। इस तरह से अपने One word substitution हो गए 150। इस तरह से वन, One word substitution जो है वो हम कम से कम 400, 300, 400 One word substitution अच्छे से लर्न करेंगे और उन्हीं में से एग्जाम में आने की पूरी पॉसिबिलिटी रहेगी। टाइम वेस्ट नहीं करेंगे और स्टार्ट करेंगे हमारा आज का topic one word substitution, 50 most repeated one word substitutions. First है one who lends money on high rates of interest. एक ऐसा व्यक्ति जो इंटरेस्ट, ब्याज की हाई रेट के ऊपर पैसे देता हो लोगों को, उसको क्या कहेंगे? यूसरर, सूदखोर। उसको कहेंगे यूसरर, सूदखोर। नेक्स्ट है a word formed from the first letters of the words that make up the name of something. एक ऐसा वर्ड, एक ऐसा वर्ड जो बाकी वर्ड्स के फर्स्ट लेटर्स से मिलकर बना है, बाकी जो और जो वर्ड्स है उनके फर्स्ट लेटर्स से मिलकर एक शब्द बना है, उसको क्या कहेंगे? एक्रोनिम। क्या कहेंगे? एक्रोनिम। नेक्स्ट है स्टडी ऑफ साउंड्स। साउंड की जो स्टडी है, ध्वनि विज्ञान, उसको क्या कहेंगे? अकाउस्टिक्स। अकाउस्टिक्स। नेक्स्ट है a decorative ring of flowers and leaves. Flowers और लीव्स की जो डेकोरेटिव रिंग है उसको क्या कहेंगे? रीथ, माला। फूलों की माला को क्या कहेंगे? रीथ कहेंगे, wreath, W R E A T H, wreath. Next है a person who is long experienced और प्रैक्टिस्ड इन एन एक्टिविटी। एक ऐसा व्यक्ति जो किसी एक्टिविटी में खूब एक्सपीरियंस्ड हो, अनुभवी, उसको कहेंगे अनुभवी। तो उसको इंग्लिश में क्या कहेंगे? वेटरन। क्या कहेंगे? वेटरन। अब इसको याद ऐसे करोगे कि जो अनुभवी आदमी होगा ना, उसी को वेटर की नौकरी मिलेगी, ताकि वो किसी के चाय वाय ना गिरा दे किसी पे और लोगों को बहुत हम्बली और पोलाइटली डील करे।
तो उसको क्या कहेंगे? आ, उसी को वेटर की नौकरी मिलेगी। मतलब जो अनुभवी व्यक्ति होगा किसी काम में उसको कहते हैं वेटरन, अनुभवी। Next, something that is difficult to understand, वो जो समझने में क्या हो, डिफिकल्ट हो, incomprehensible, incomprehensible. Next, one who destroys images और अटैक्स पॉपुलर बिलीफ्स, जो मूर्तियों को तोड़ देता हो उसको क्या कहेंगे? Iconoclast, iconoclast. Next, the study of growing garden plants. Garden plants यानी गार्डन में जो प्लांट्स होते हैं उनको ग्रो करने की, उनको उगाने की स्टडी को क्या कहेंगे? हॉर्टिकल्चर। क्या कहेंगे? Horticulture. Next, a perception without objective reality, बहुत सारे लोगों को हो जाती है एक ऐसी धारणा कि जैसे मान लो मैं चल रही हूँ और मुझे लगे यार मेरे पीछे कोई खड़ा है, तो ऐसा जो परसेप्शन, परसेप्शन कहेंगे धारणा को, तो बिना ऑब्जेक्टिव रियलिटी के ही हम कोई धारणा बनाए। मान लो आज मैं एकदम ठीक हूँ लेकिन मैं धारणा बना लूंगी यार कल तो मैं बीमार हो जाऊंगी, कल तो मेरे साथ ऐसा हो जाएगा, तो बिना ऑब्जेक्टिव रियलिटी के ही कोई परसेप्शन बन जाना, कोई धारणा बन जाना, उसको क्या कहेंगे? हेलुसिनेशन। हेलुसिनेशन, हेलुसिनेशन। बड़ी स्पेलिंग्स होती हैं, उनको ब्रेक करके ही लर्न करना है। Hallucination. Next, an act of murdering one's brother, खुद के भाई को ही मार देना, ठीक है, भाई की हत्या कर देना, क्या कहेंगे? फ्रेट्रीसाइड। क्या कहेंगे? Fratricide. Next, concern with beauty और the appreciation of beauty. Beauty product में आ, यहाँ पर कंसर्न है इंटरेस्ट, कंसर्न का मीनिंग यहाँ पर है इंटरेस्ट से, तो ब्यूटी और ब्यूटी प्रोडक्ट्स में ही इंटरेस्ट होना उसको कहेंगे सौंदर्य बोधि, मतलब ईस्थेटिक, ईस्थेटिक होता है सौंदर्य बोधि। Next, a person belonging to a foreign country, एक ऐसा व्यक्ति जो दूसरी कंट्री से बिलोंग करे। Different from what you are used to, जो आप हैं उनसे डिफरेंट हो, यहाँ पर जो लोग हैं उनसे अलग हो, उसको क्या कहेंगे? एलियन। क्या कहेंगे? एलियन। नेक्स्ट है one who plays for pleasure rather than as a profession, a person who is neither well experienced nor professional, एक ऐसा व्यक्ति जो ना तो एक्सपीरियंस्ड हो ना ही प्रोफेशनल हो, जो प्लेजर के लिए कोई काम करे उसको कहेंगे अमेच्योर, शौकीन, अमेच्योर, अमेच्योर कहेंगे। Next, capable of being understood in either of two or more possible senses and therefore not definite.
किसी भी चीज के दो मीनिंग या दो से ज्यादा मीनिंग निकले उसको क्या कहेंगे? एम्बिग्यूअस, अनेकार्थी, ambiguous. Next, a person who believes that laws and government are not necessary. एक ऐसा व्यक्ति जो ये सोचे कि कानून और जो सरकार है, गवर्नमेंट है, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, उसको क्या कहेंगे? अनार्किस्ट। अनार्किस्ट कहेंगे उसको, अराजकतावादी। नेक्स्ट है a person who can make himself या herself feel at home in any country, one who is a citizen not of a country but of the world. एक ऐसा व्यक्ति जो किसी कंट्री का सिटीजन नहीं हो बल्कि वर्ल्ड का हो, या फिर एक ऐसा व्यक्ति जो <clears throat> घर बैठा बैठा ही पूरी कंट्री में अपनी प्रेजेंस फील करे, उसको क्या कहेंगे? कॉस्मोपॉलिटन। कॉस्मोपॉलिटन, जो सब जगह प्रेजेंट हो, कॉस्मोपॉलिटन। नेक्स्ट है a person in charge of a museum. जो म्यूजियम का चार्ज जिस व्यक्ति के पास होगा, संग्रहालय अध्यक्ष, उसको क्या कहेंगे? क्यूरेटर। क्या कहेंगे? क्यूरेटर। नेक्स्ट है a doctor who studies and treats skin diseases. जो स्किन डिजीजेज की स्टडी करे और ट्रीट करे उसको क्या कहेंगे? डर्माटोलॉजिस्ट। डर्माटोलॉजिस्ट। नेक्स्ट है a large bedroom for a number of people in a school और इंस्टीट्यूशन। किसी स्कूल में एक बहुत बड़ा हॉल होता है और उसी में अलग अलग बेड्स लगे हुए होते हैं और उन्हीं पे बच्चे सोते हैं, तो वो जो लार्ज बेडरूम है उसको क्या कहोगे? डॉर्मिटरी। क्या कहोगे? डॉर्मिटरी। नेक्स्ट है a game in which no one wins. एक ऐसा गेम जिसमें कोई भी नहीं जीतते जीते, ना इधर वाली पार्टी जीते ना इधर वाली, कोई भी टीम जिसमें ना जीते, उसको क्या कहेंगे? ड्रॉ। ये तो सबको पता है क्योंकि आप सब क्रिकेट देखते हो, मुझे पता है, तो ये तो आपको आता ही आता है। नेक्स्ट है a man with abnormal habits. एक ऐसा व्यक्ति जिसकी हैबिट्स अबनॉर्मल हो, ठीक है, एबनॉर्मल हो यानी असाधारण हो, उसको कहेंगे एक्सेंट्रिक, विचित्र, एक्सेंट्रिक। नेक्स्ट है something which gets broken easily. एक ऐसी चीज वो जो बहुत ही जल्दी टूट जाए उसको कहेंगे फ्रेजाइल, क्षणभंगुर, फ्रेजाइल, फ्रेजाइल। नेक्स्ट है the plants and vegetation of a region. Particular कोई रीजन है तो उस पर्टिकुलर जो पर्टिकुलर रीजन है उसकी प्लांट्स और वेजिटेशन को क्या कहेंगे? फ्लोरा। क्या कहेंगे? फ्लोरा कहेंगे। और वहां के जो पशु पक्षी हैं उसको कहेंगे फोना, उनको कहेंगे fauna, flora and fauna. Next है a group of ships sailing together. बहुत सारे जहाज जो है एक साथ चलते हैं उनको क्या कहेंगे? फ्लीट, जहाजों का बेड़ा, फ्लीट।
नेक्स्ट है a person motivated by irrational integration, एक ऐसा व्यक्ति जो इरेशनल इंटीग्रेशन से मोटिवेटेड रहे, यानी इरेशनल जो रेशनल ही ना हो, फैनेटिक, क्या कहेंगे? फैनेटिक। नेक्स्ट है a short story with a moral usually with animals as characters. एक शॉर्ट स्टोरी जिसमें एनिमल्स जो होते हैं ना वो क्या हो, कैरेक्टर्स हो, उनको कहेंगे फेबल। क्या कहेंगे? Fable. Next a thing fit to be eaten, खाने की जो वस्तु है यानी जो खाने लायक वस्तु हो उसको क्या कहेंगे? एडिबल, खाद्य, edible. Next a person who talks too much of himself, एक ऐसा व्यक्ति जो खुद के लिए बहुत बोलता हो। A person who speaks always in praise of himself, एक ऐसा आदमी जो खुद की ही बड़ाइयों में सारे दिन बोलता हो, खुद की ही तारीफों के पुल बांधता हो, उसको कहेंगे ईगोटिस्ट। दो वर्ड है, ईगोइस्ट और ईगोटिस्ट। ईगोटिस्ट होता है जो खुद के बारे में टॉक करे, टी आ रहा है ना ईगोटिस्ट, तो जो खुद के बारे में ही टॉक करता हो, खुद की ही तारीफें करता हो, उसको कहेंगे ईगोटिस्ट। और नेक्स्ट है egoist, one who is preoccupied with his own interest, एक ऐसा व्यक्ति जो खुद के इंटरेस्ट में ही बिजी हो, यानी खुद की, खुद के इंटरेस्ट को ही वो ध्यान में रखे, उसको कहेंगे ईगोइस्ट। इंटरेस्ट आ रहा है तो ईगोइस्ट, क्योंकि इसमें भी आई आ रहा है, टोक आ रहा था तो ईगोटिस्ट। इस तरह से इनको लर्न करना है। ईगोइस्ट और ईगोटिस्ट में कंफ्यूज नहीं होना है। जो खुद के बारे में टॉक करता रहे उसको ईगोटिस्ट, टी आ जाएगा। जो खुद के इंटरेस्ट का ध्यान रखे, आई आ रहा है ना इंटरेस्ट, तो ईगोइस्ट। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट है the ability to understand another person's feelings, experiences etcetera. दूसरे आदमी की फीलिंग्स और एक्सपीरियंस को अंडरस्टैंड करने की एबिलिटी को क्या कहेंगे? एम्पैथी। क्या कहेंगे? Empathy. Next lasting for a very short time, जो बहुत ही कम टाइम के लिए रहे उसको कहेंगे एफिमेरल। क्या कहेंगे? एफिमेरल मतलब क्षणिक। Next something which lasts forever, ऐसी चीज जो हमेशा रहे, फॉरएवर सदा रहे, उसको कहेंगे इटर्नल। क्या कहेंगे? इटर्नल। अब देखो कंफ्यूजेबल वर्ड्स में दो, दो वर्ड्स और ऐड कर लो। एक तो होता है इंटरनल, इंटर, इंटरनल होता है आंतरिक, जैसे इंटरनल बॉडी पार्ट्स, ठीक है, कोई भी डिपार्टमेंट है उसकी जो इंटरनल एक्टिविटीज होती हैं, डिपार्टमेंट के अंदर की एक्टिविटीज। एक होता है इटर्नल, ठीक है, ई वाला जो इटर्नल है, इटर्नल होता है सदैव रहने वाला, जो हमेशा रहे, इटर्नल।
नेक्स्ट है a formal expression of praise for someone who has died. वो आदमी जो मर गया है उसके लिए फॉर्मल क्या हो, एक्सप्रेशन, ठीक है, कोई फॉर्मल भाषण हो, उसको क्या कहेंगे? यूलॉजी। क्या कहेंगे? यूलॉजी। नेक्स्ट है a person who wastes his money on luxury. एक ऐसा व्यक्ति जो लग्जरी के लिए, आराम के लिए अपने पैसा वेस्ट करे, एक्स्ट्रावेगेंट। क्या कहेंगे? एक्स्ट्रावेगेंट। नेक्स्ट है a group of stars that forms a shape in the sky and has a name, constellation. क्या कहेंगे? कॉन्स्टेलेशन। मतलब आसमान में एक स्टार्स का ग्रुप है, ठीक है, वो कोई पर्टिकुलर शेप बनाता है, उसको कहेंगे constellation. Next, a person that one work with at the same place in a profession और अ बिजनेस। आपके काम में, आप जहां काम करते हो वहीं कोई दूसरा आदमी करता हो, तो वो आपका क्या हुआ? कलीग। क्या हुआ? Colleague. Next, the use of many words where only a few are necessary. जहां पर बहुत सारे शब्दों का यूज हो, ठीक है, और वहां पर नेसेसरी सिर्फ थोड़े से ही वर्ड्स हों, उनको कहेंगे सर्कमलोक्यूशन। क्या कहेंगे? Circumlocution. Next, a group of singers in a church. Church में जो सिंगर्स का ग्रुप है उसको कहेंगे कॉयर। क्या कहेंगे? कॉयर। नेक्स्ट है a small building room used for Christian worship in school, prison, large private houses. जो छोटा गिरजाघर होता है स्कूल में, प्रिजन में या कोई भी प्राइवेट हाउसेज होते हैं उनमें क्रिश्चियन, क्रिश्चियन जहाँ पे वर्शिप करते हैं, छोटे गिरजाघर को क्या कहेंगे? चैपल। इसको याद कैसे करोगे? हिंदू जो होते हैं वो मंदिर में चप्पल खोल के जाते हैं, मुस्लिम जो होते हैं वो मस्जिद में नमाज पढ़ने जाते हैं तो चप्पल खोल कर जाते हैं, लेकिन क्रिश्चियन जो होते हैं वो शूज पहने जाते हैं चर्च में। तो इस तरह से आप याद करोगे, क्रिश्चियन जो वर्शिप करने के लिए जाते हैं तो कहाँ, चप्पल पहने पहने जाते हैं, तो कहाँ जाते हैं? चैपल। चैपल यानी छोटा गिरजाघर। नेक्स्ट है the art और प्रोसेस ऑफ ड्राइंग और मेकिंग मैप्स। मैप्स को बनाने की आर्ट को क्या कहेंगे? कार्टोग्राफी। कार्टोग्राफी। नेक्स्ट है the study of human race specially of its origin, development, customs and belief. Human race की जो स्टडी है उसको कहेंगे एंथ्रोपोलॉजी। क्या कहेंगे? एंथ्रोपोलॉजी। और ह्यूमन रेस की जो स्टडी करे उसको क्या कहेंगे? एंथ्रोपोलॉजिस्ट। ठीक है।
नेक्स्ट है a person who works for an expert to learn a trade. एक ऐसा व्यक्ति जो किसी एक्सपर्ट के लिए काम करे, किसी ट्रेड, किसी व्यापार, किसी ट्रेड को सीखने के लिए, तो उसको कहेंगे अप्रेंटिस, शिक्षार्थी। अप्रेंटिस होता है शिक्षार्थी। नेक्स्ट है one who makes an official examination of accounts. Accounts का काम करे और उनका ऑफिशियल एग्जामिनेशन करे, उसको कहेंगे ऑडिटर। ठीक है, auditor. Next, an instrument used for measuring atmospheric pressure. जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, वायुदाब जो होता है, उसको मेजर किससे करते हैं? बैरोमीटर से। किससे करेंगे? बैरोमीटर। नेक्स्ट है place given to soldiers to live in. Soldiers के लिए जो रहने की जगह होती है उसको क्या कहेंगे? बैरक। सोल्जर्स कहाँ रहते हैं? बैरक्स में, तो barracks. Next, a person who is intolerant towards those holding different opinions. सामने वाला अगर अलग ओपिनियन रख रहा है तो मेरे लिए वो इनटॉलरेंट हो गया, तो मैं क्या हूं? मैं बिगट हूं, कट्टर हूं मैं। मतलब मुझे मेरे जो ओपिनियन है वही अच्छे लगते हैं, सामने वाले के दूसरों के ओपिनियन मुझे बिल्कुल अच्छे नहीं लगते, वो मेरे लिए इनटॉलरेबल हो जाते हैं। मतलब मैं क्या हूँ? बिगट, कट्टर हूं मैं। Next, a person who can speak only two languages. एक ऐसा व्यक्ति जो दो लैंग्वेजेस बोलते हो, बाइलिंगुअल, द्विभाषी, बाइलिंगुअल। नेक्स्ट है a government run by officials in a state. Officials के द्वारा, नौकरशाहों के द्वारा जो गवर्नमेंट रन की जाती है उसको कहेंगे ब्यूरोक्रेसी। क्या कहेंगे? ब्यूरोक्रेसी। नेक्स्ट है hole excavated by an animal as dwelling. किसी एनिमल के द्वारा, किसी पशु के द्वारा खुद ही कोई होल किया गया हो रहने के लिए, उसको कहेंगे बरो। जैसे खरगोश कर लेता है, कुत्ते भी कर लेते हैं, उनको क्या कहेंगे? बरो। नेक्स्ट है beautiful handwriting that you do with a special pen और ब्रश। बहुत ही सुंदर हैंडराइटिंग जो आप किसी स्पेशल पेन या ब्रश से करते हो उसको क्या कहेंगे? कॉलीग्राफी। कॉलीग्राफी, सुलेख। बचपन में की होगी ना, आपके टीचर्स डाल के दे के देते थे कि इसमें सुलेख करके आना। सुलेख का मतलब उसको लर्न नहीं करना था, वहां पर तो हैंडराइटिंग जमानी थी, सुंदर सुंदर एकदम मोती जैसे अक्षर, उसको कहेंगे कॉलीग्राफी। क्या कहेंगे? कॉलीग्राफी। तो आज की वीडियो में मैंने आपको 51 वर्ड सब्स्टिट्यूशंस पढ़ाए हैं। आई होप आपको ये 51 वर्ड सब्स्टिट्यूशन समझ में आ गए होंगे और वोकेबुलरी का आपका जो खजाना था उसमें आपने इस, इनको ऐड कर लिए होंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।